है सोलह सोलह ये आग सा, हम भी दीवाने तेरे होने लगे हैं, हम भी दीवाने तेरे होने लगे हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, खुशामदीद, very very good afternoon to all of you people. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आपके सामने है लाइव। चलिए तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, हम आ चुके हैं। चलिए सेशन शुरू करते हैं। आज है बात करने की area related to circles, important chapter है और जो जो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, चलिए उसकी बातें बातें करते हैं, शुरू करते हैं। Let's get started. अब आपकी जानकारी एक और चीज़ पे दे दें कि हमने आपके लिए टेलीग्राम पे सारे के सारे पीडीएफ डाल दिए हैं। थोड़ा डालने में लेट हो गया, sorry, but introduction to trigonometry, applications of trigonometry दोनों के पीडीएफ डाल दिए गए हैं, तो आप लोग यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। पीडीएफ ज़रूर अपने पास डाउनलोड करके रखिएगा, सो that कि एग्जामिनेशन के ठीक पहले रिवाइज करने में आपको इशू ना आए। ठीक है, कहाँ से मिलेगा? Vedantu 9th and 10th official. ठीक बात, चलिए शुरू करते हैं। Let's get started people. अपना है मामला A R C, area related to circles. ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। शुरू कराने शुरू करने के पहले ये रहा माइंड मैप्स आप सबके लिए। तो माइंड मैप्स में सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले दिए हुए हैं जो आपको याद करने हैं या रिवाइज करने हैं, जैसा कर लीजिए। ये तो सबको पता है सेक्टर क्या होता है, सेक्टर का एरिया और सेक्टर का पेरीमीटर, मतलब सेक्टर का एरिया ही यहाँ पे दिया हुआ है, तो सेक्टर का एरिया सबसे इंपॉर्टेंट है और ये हो गया इसका पेरीमीटर लेंथ। इससे सवाल इस साल हर हाल में आएगा, तो इस बार आपके पेपर में हर हाल में सेक्टर से सवाल आ रहा है, पक्की बात है। ठीक है, तो सारे लोग इसको ध्यान से देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। सेगमेंट, सेगमेंट से भी सवाल आता है, सेगमेंट का फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा, हालांकि इस साल आएगा कि नहीं ये नहीं पता मुझे, बट सेक्टर से तो आ रहा है, पक्का है। ठीक ठीक है, चलिए जी। और ये रहा area of combination of figures, तो कॉम्बिनेशन ऑफ फिगर का तो मैं बता ही दूंगा, अभी जैसे जैसे सवाल करेंगे वैसे समझ में आएगा। टॉप टेन क्वेश्चन को शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले दो तीन चीज़ें क्लियर कर दूं। इस सेशन में आपको माइंड मैप्स और दस वो सवाल मिलेंगे जो आपके एग्जामिनेशन में हर हाल में मैक्सिमम चांसेस है कि वो आएंगे ही आएंगे। तो इससे बाहर आपको कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं, ऐसे ही दस सवाल कर लो। अगर इसमें से कोई एक ऐसा सवाल होता है जो तुम नहीं बना पा रहे हो तो उस टाइप के और सवाल ncert से कर लेना। मैं पूरे सेशन में थोड़ा धीरे धीरे बोलूँगा, आपको ऐसा हो सकता है फील हो कि सर बहुत मोटिवेटेड नहीं है, बड़े ठंडे ठंडे लग रहे हैं, सुस्त लग रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं बस कम बोल रहा हूँ और धीरे बोल रहा हूँ सो that कि मेरा गला बचा रहे और मैं लास्ट तक सेशन ले पाऊँ, आप लोगों का कोई सेशन कैंसिल ना हो। ठीक है, ये है उद्देश्य, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। और साथ ही साथ मेरी ये भी मदद कीजिएगा कि अगर कोई चैट बॉक्स में कोई बोलता है कि यार हर्ष सर बड़े सुस्त लग रहे हो, आवाज़ नहीं आ रही है, स्लो है, ये है वो है, तो उस बच्चे के भी ज्ञान चक्षु को खोल देना, ये बता के कि हर्ष सर धीरे क्यों बोल रहे हैं। ठीक है, समझ गए। चलिए शुरू करें सेशन को। सारे लोग तैयार हैं तो जल्दी से वीडियो पे लाइक, सारे लोग तैयार हैं तो जल्दी से वीडियो पे लाइक चाहिए तो मैं शुरू करूं। पहला सवाल, area of circular playground is this, find the cost of fencing the ground at the rate of 50 और रेट ऑफ 50 पर मीटर। ठीक है, एरिया, एरिया दिया हुआ है, एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, दिया हुआ है डबल टू वन सेवन सिक्स। ठीक है, अब यहाँ से पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, radius square double two one seven six, इससे इसको कैंसिल करेंगे तो one zero one double zero और एट, वन डबल जीरो एट आ रहा है। आप इससे काट के देख लीजिए, बाईस से बाईस एक बार में, फिर एक नीचे आएगा तो नहीं कटेगा, तो सेवन नीचे लाने के लिए एक ज़ीरो, तभी भी नहीं कटा, सिक्स नीचे लाने के लिए एक और ज़ीरो, फिर वन सेवेंटी सिक्स एट टाइम्स में कटेगा। फिर सेवन को इधर भेजिए, R square equals to one double zero eight को सेवन, सेवन जब इधर भेजेंगे तो ज़रूर सेवन का पावर इसमें कुछ होना चाहिए। सेवन से काटिए, सेवन से काटा तो सेवन वन ज़ा सेवन, थर्टी, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो अट्ठाईस, तो ये one forty four into seven आ रहा है, ये one forty four into seven आ रहा है और इसमें एक और सेवन मल्टीप्लाई, ये आर स्क्वायर है, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये है बारह का स्क्वायर और ये सेवन सेवन स्क्वायर सेवन, तो दैट इज एटी फोर। रेडियस आ गया। अब अपने को चाहिए cost of fencing, cost fifty per metre into metre कितना आएगा, two pi R. Two pi R होता है फेंस का, मतलब पेरीमीटर का एरिया, तो टू पाई आर कर दीजिए, हो जाएगा फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड, पाई के जगह पे बाईस बटा सात, रेडियस की जगह पे एटी फोर, एटी फोर, सात से काटिए, बारह सत्ते चौरासी, बारह दूनी चौबीस का चार, दो, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, two six four double zero, इतना रुपया लगेगा। सबको समझ में आया क्या? क्लियर है? हाँ या ना? Two six four zero rupees. तो अच्छा, इन्होंने ये शायद फिफ्टी रुपीज़ के हिसाब से पर मीटर ही लिखा है ना, फिफ्टी पॉइंट एट फोर। अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी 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 सॉरी, मैंने ध्यान नहीं दिया, माई बैड। ये सेंटीमीटर स्क्वायर था तो ये सेंटीमीटर में था बेटा, लेकिन ये जो कॉस्ट है ये पर मीटर का कॉस्ट है, तो आपको ये रेडियस को चेंज करना होगा या इसको लिखना होगा बाई हंड्रेड। तो एटी फोर बाई हंड्रेड करेंगे ना तो ये दो सौ चौंसठ रुपये आ जाएगा। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ये गलती जो मुझसे हुई है वो आपसे भी हो सकती है, तो ऐसी गलती एग्जामिनेशन में ना करें, यूनिट पे खास ध्यान दें। ठीक है, ठीक है, चलिए Paper is in the form of rectangle, a semicircular portion of BC uh, with BC as diameter is cut off, find the area of the part. क्या बोला? ABCD एक रेक्टेंगल है जिसमें AB है ये और ये BCD, AB है आपका 20, BC है आपका 14, ऐसा करके एक सेमी circle काटा गया। तो पूछा है BC अगर इसका डायमीटर है तो इस find the area of the part, इसका एरिया बताइए। तो इसका एरिया क्या होगा? पाई आर स्क्वायर का आधा, बिकॉज ये सेमी circle है, और डायमीटर अगर फोर फोर्टीन है तो रेडियस सेवन होगा। तो बस एरिया निकाल दो, पाई का मतलब बाईस बटा सात, वन बाई टू, और रेडियस स्क्वायर, रेडियस है सेवन, सेवन इंटू सेवन, ये इससे कटा, ये इससे ग्यारह बार में, ग्यारह और सात सतहत्तर। सबको समझ में आया क्या? हाँ, सिंपल था, सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। सबको समझ में आया? ये क्या हो गया? अच्छा, ये सेवेंटी सेवन आ गया, देखो सेवेंटी सेवन इनका भी आया है। अच्छा, इन्होंने पूछा है find the area of the part. अब ये पार्ट कौन सा पार्ट पूछा ये नहीं क्लियर है, बट अगर इसका सेवेंटी सेवन आया तो ये बचे हुए का निकल जाएगा, total area minus seventy seven. Clear है सबको? बोलो हाँ या ना? क्लियर है सबको? क्लियर है? चलिए जी, बहुत ही अच्छी बात है अगर सबको क्लियर है। अब find the area of shaded region in figure if P Q this, P R this, P Q और पी आर दिया हुआ है, ओ इज द सेंटर, तो एरिया निकालना है। ध्यान से देखो बेटा, इसमें दिख रहा है क्या साफ साफ कि अगर पी क्यू है ट्वेंटी फोर, पी क्यू ये है ट्वेंटी फोर, पी आर है सेवन, तो ट्वेंटी और सेवन का, ट्वेंटी फोर और सेवन का पाइथागोरियन ट्रिपलेट ट्वेंटी फाइव होता है, ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव आ गया, तो रेडियस यहाँ से निकल आएगा पच्चीस का आधा। ठीक है, हमसे शेडेड रीजन का एरिया पूछा है, शेडेड रीजन मतलब ये वाला पोर्शन, इसका एरिया पूछा है। कैसे निकालेंगे? <clears throat> सिंपल है, सेमी circle का एरिया, ये आधे आधे सेमी circle के एरिया में ये ट्रायंगल माइनस कर देंगे बस। तो area pi r square by two semi circle का area minus half into base seven और हाइट ट्वेंटी फोर, तो area semi circle, area semi circle minus area triangle, यही करना है। क्लियर है सबको? क्लियर है? हाँ क्लियर है। चलिए, पाई की जगह पे बाईस बटा सात, वन बाई टू है, रेडियस स्क्वायर, रेडियस क्या है पच्चीस बाई दो, पच्चीस बाई दो माइनस हाफ से ये चौबीस कटा बारह, बारह सते चौरासी। क्लियर है?
अभी क्या करेंगे, find the area of the shaded region. 24 है, ये 7 है, ठीक है, तो ठीक है, अब तो इसके अलावा कोई और कुछ हो नहीं सकता है, तो, तो फिर काटा पीटी करो, और कुछ कर नहीं सकते हैं। तो ये इसको 3.14 या फिर इतना भी छोड़ना है, 3.14 इन बाई 2, और ये 25 बाई 2, ये 625 डिवाइडेड बाई 4, तो साढ़े बारह, साढ़े बारह का स्क्वायर कितना होगा, एक सौ चौवालीस, one fifty six two five. तो बेटा ये जो होगा ना, ये होगा 156.25 इसका मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, और ये 3.14 का डिवाइडेड बाई 2, तो ये हो गया 1.57 इंटू 156.25 और माइनस 84। अब यार ये इतना गंदा सा कैलकुलेशन है, कोई को कोई बताएगा कुछ? 161 पॉइंट, बेटा चिराग अभी मैं मल्टीप्लाई तो कैसे ही करूँ, वन one point five seven, one fifty six में आधा तो 78 दिख रहा है कुछ, 78 ऐड करना होगा इसमें, मतलब 80 ऐड करना होगा, तो 236 के आसपास दिख रहा है। तो ये नियरली क्या दिख रहा है पता है, ये दिख रहा है अस्सी, अस्सी का मतलब हो गया आठ पच्चीस तेईस, two thirty six point two five minus eighty four, ऐसा कुछ दिख रहा है। तो इनफैक्ट इसका आंसर 80 माइनस 156, 152 के आसपास दिख रहा है, नियरली इक्वल है बेटा 152.25, ये नियरली इक्वल है, एग्जैक्ट आंसर नहीं है, 152 पॉइंट, अच्छा 161 आ रहा है, जो भी है, मैंने पूरा एग्जैक्ट नहीं निकाला है। 84 आ रहा है एरिया ट्रायंगल का, ट्रायंगल का एरिया तो आ गया, इसका पाई आर स्क्वायर बाई टू बहुत गंदा आ रहा है, 161.54 बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चे। तो अब देखो ऐसा rare of the rarest case में cbse करती है कि इतना गंदा कैलकुलेशन दे, इतना गंदा कैलकुलेशन जनरली नहीं देती है। अब अगर rare of the rarest case आ गया तो कुछ कर नहीं सकते, फिर आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, नो अदर वे आउट। ठीक है, ठीक है, समझ गए सारे? चलिए जी आगे बढ़ते हैं, अगर यहाँ तक सारे समझ गए तो लेट्स मूव ऑन। अगला सवाल, perimeter of a sector of a circle of radius this is this, find the area of the sector. क्या बोला, ये circle है, सेक्टर क्या होता है बेटा, ऐसा दो रेडियस से कट के बनने वाला सेक्टर, इसका पेरीमीटर ध्यान दीजिएगा, जनरली बच्चे सोचते हैं इसका पेरीमीटर ये है, सिर्फ ये, इसकी वैल्यू क्या होती है, इसकी वैल्यू होती है एल, जिसको हम दिखाते हैं theta by three sixty into this, लेकिन इसके पेरीमीटर में ये रेडियस भी आता है, ये टोटल सेक्टर है ना पूरा, तो अगर ये पूरा सेक्टर है तो आपका पेरीमीटर बना two R R R two R plus L, two R plus L की जगह पे theta by three sixty two pi R. Clear है? चलिए अभी अपने को एंगल नहीं पता, एंगल क्या है, रेडियस वगैरह पता है, पेरीमीटर दिया हुआ है क्या 16.4, रेडियस क्या है बेटा 5.2, तो डालो वैल्यूज पुट करो, 16.4 equals to two into R मतलब two into five point two plus theta by three sixty into two pi R. Theta क्या है बेटा, थीटा बाई थ्री सिक्सटी, ये थीटा नहीं दिया हुआ है, इंटू टू पाई के जगह पे, आ, या पाई ही रहने दो, टू पाई रेडियस आर। ठीक है, अब ध्यान से समझो, ये टू इंटू फाइव पॉइंट टू कितना होगा टेन पॉइंट फोर, टेन पॉइंट फोर इधर जाके sixteen point four minus ten point four कितना बना सिक्स। ये सबको समझ में आ रहा है? आ रहा है? मैंने क्या बोला, टू इंटू फाइव पॉइंट टू क्या होगा टेन पॉइंट फोर, टेन पॉइंट फोर इधर जाएगा तो sixteen point four minus ten point four तो सिक्स आ गया, ठीक, equals to theta by three sixty into two pi R. Clear बात? अब बेटा जी आप बस ये टू पाई आर को नीचे भेज दो और ये थीटा बाई थ्री सिक्सटी यहीं रहने दो, तो आपका फाइनल थीटा बाई थ्री सिक्सटी का वैल्यू क्या बैठा six upon two pi R. मैंने ऐसा काम क्यों किया, क्योंकि हमसे पूछा था find the area of sector, यही पूछा है। तो एरिया ऑफ सेक्टर जब हमको निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है area theta by three sixty into pi R square. तो मेरे को पता है यहाँ पे भी मेरे को थीटा बाई थ्री सिक्सटी की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए मैंने पूरा वैल्यू नहीं निकाला, थ्री सिक्सटी उधर नहीं भेजा, सिर्फ theta by three sixty equals to six upon two pi R कर दिया। उससे फ़ायदा क्या, अब यहाँ पे लिख दूंगा six upon two pi R into pi R square, pi से पाई कट गया। अगर यहाँ पे मैं पाई की वैल्यू डालता मेरे को बहुत दिक्कत आती, मेरे को बहुत दिक्कत आती, बिकॉज बाईस बटा सात दो काटा पीटी बहुत दिमाग ख़राब होता। पाई पाई कट गया, आर से आर कट गया, टू से सिक्स कट गया, तो टू से सिक्स कटा थ्री बार में, थ्री और आर, तो answer three R, three R की वैल्यू बेटा five point two, answer is fifteen point six centimetre square. अब सोचो अगर मैं इसकी वैल्यूज पुट करता तो कितना ज़्यादा टफ होता, होता ना। सारे कोई समझ पा रहे हैं क्या कि हाँ ये बहुत आसानी से सॉल्व हो गया। अगर मैं वैल्यूज पुट कर देता यहाँ पे, क्या कर दिया, अगर मैं वैल्यूज पुट कर देता यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा दिमाग ख़राब होता। सबको समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो थीटा बाई थ्री सिक्सटी निकाला, यहाँ डाला, काटा पीटा, आंसर है। ठीक है, सारे समझ गए। चलिए बढ़ते हैं आगे। निहल, निहाल, सॉरी निहाल बेटा एक बार, sir I am from ninth standard, I want to get 96.9% marks in maths in class 10, do you have any tips for me and should I join Vedantu और बाईजूस? वाह तेजेश, गुड क्वेश्चन।
ये तो वैसा वाला हो गया कि डोमिनोज़ में जाके, क्यों सर आप ज़रा बताइए डोमिनोज़ में पिज़्ज़ा अच्छा बनाते हैं क्या? अगर अच्छा बनाते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप बताइए डोमिनोज़ का पिज़्ज़ा खाऊं या मैकडोनल्ड्स चले जाऊं? एंड then is like Domino's वाला गाई, सर मैं क्या ही बोलूं सर, डोमिनोज़ अच्छा बनाता, मैं यहीं पे हूँ, यहीं काम करता हूँ। नहीं तो फिर भी आप थोड़ा बताइए डोमिनोज़ अच्छा है कि मैकडोनल्ड्स? अब क्या बोलेगा आदमी, डोमिनोज़ अच्छा है कि मैकडोनल्ड्स, क्या बोलेगा? <clears throat> ऐसे ऐसे सवाल तेजेश। देखो मैं बोलूँगा vedantu अच्छा है तो तुम बोलोगे बायस्ड, बाईजूस अच्छा है या बोल नहीं सकता हूँ, तो मतलब समझो ना यार। तो खैर एनीवेज मैं vedantu में हूँ तो मैं जानता हूँ यहाँ की क्वालिटी, तो Vedantu is pretty good, pretty awesome. और तुमको टेंथ में 96.9 चाहिए, इसके लिए टिप्स ये है कि बेटा पढ़ाई करो, खूब पढ़ाई करो, ठीक है, दैट्स द ओनली टिप्स। चलिए जी, अब ऐसे सवालों के जवाब नहीं होते ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोलता है यहाँ पे find the area of the shaded region. अब शेडेड रीजन कौन सा है बता देते हैं आपको। शेडेड रीजन बेटा ये यहाँ से है, ये वाला बेटा, ये है शेडेड रीजन, ठीक है। इसका एरिया निकालने बोला है, ठीक है, निकालेंगे अपन। ध्यान से देखो। अच्छा एक बात तुमको पता है, ये जो पार्ट है ये रिंग का पार्ट है, है ना, रिंग का पार्ट। रिंग का एरिया क्या होता है? रिंग का area, if I am not wrong, area ring pi capital R square minus pi small R square, pi common, ये होता है एरिया ऑफ रिंग। हम्म, अच्छा, तो अपने को ये मेजर, मेजर सेगमेंट का एरिया निकालना है। तो याद करो मेजर सेगमेंट में एरिया कैसे निकलता है। ये अगर 40 डिग्री है तो बचा हुआ 360 में से अगर 40 माइनस करें तो 320 इधर आएगा, मतलब दिस एंगल इज 320। तो एरिया, एरिया हम कैसे निकालते हैं, थीटा बाई 360। याद करो यहाँ पे क्या होता था, एरिया ऑफ circle होता था पाई आर स्क्वायर, जब circle का सेक्टर होता था। बट यहाँ पे हमको रिंग का पार्ट निकालना है, तो I will put the area as pi into R square minus R square. ये कितनों को समझ में आया? आया क्या? So this will be the formula used. क्यों? क्योंकि पहले हम यूज करते थे theta by 360 into pi R square. कब? जब हमें circle का एक पोर्शन का एरिया निकालना होता था इसका, तो ये पाई आर स्क्वायर पूरे circle का, circle का और ये उसका एक पार्ट थीटा बाई 360। अब थीटा बाई 360 यहाँ पे एरिया ऑफ रिंग डाल दिया, क्यों? क्योंकि रिंग का एरिया निकालना है। क्लियर है? थीटा में क्या आएगा? तो थीटा में यही आएगा, ये 40 है तो 40 का बचा हुआ मतलब 320 डिवाइडेड बाई 360, यहाँ पे pi 22 by 7, capital radius square minus small, तो कैपिटल 7 है, सॉरी क्या स्मॉल 7 है और कैपिटल 14 है, लिखा है ना, रेडिया इज 7 एंड 14। तो इसका मतलब ये हो गया 14 स्क्वायर माइनस 7 स्क्वायर।
क्लियर? गॉन। फोर से एट, फोर से नाइन, तो हो गया eight upon nine into twenty two by seven into A square minus B square, तो A minus B fourteen minus seven seven, fourteen plus seven twenty one. Gone. Three से थ्री टाइम्स, थ्री से सेवन टाइम्स, तो remaining is twenty two into seven one fifty four into eight whatever, तो twenty two into one eight is one seventy six, हाँ वन सेवेंटी सिक्स इंटू सेवन, तो कितना हो जाएगा, सात छः के बयालीस का दो हाथ लगा चार, ये मैं लिख देता हूँ छोड़ो, one seventy six into seven divided by three, सात छः के बयालीस का दो हाथ लगा चार, उनचास चार तिरपन का तीन, पाँच बारह तीन, तो तो चार एक जीरो दशमलव छः सात। ठीक है बेटा, four one zero point six seven centimetre square. सबको समझ में आया क्या? सबको समझ में आया पक्का? यस और नो? अरे यार सारे लोग वीडियो लाइक नहीं कर रहे भाई, ये क्यों, ऐसा क्यों? मास्टर अच्छा नहीं पढ़ा रहा है क्या? क्यों भाई जनता, मास्टर बढ़िया नहीं पढ़ा रहा है क्या? सारे लोग वीडियो लाइक नहीं कर रहे हो? अच्छा एक बात और बता दूं, देखो जो जो बच्चे बोल रहे हैं कि सर प्लीज़ री एक्सप्लेन, दोबारा एक्सप्लेन कर दो। अच्छा एक बेटा एक बात बताओ, मैं एक्सप्लेन करने के लिए मेरे को कोई इशू नहीं है, मैं कर दूंगा, ठीक है। अभी तुम पूछ रहे हो, हो सकता है अगले सेशन अगले सवाल में तुमको समझ में आया बट दो तीन और बच्चों को नहीं समझ में आया, तो जब मैं तुम्हारे के लिए करूँगा तो सबके लिए करूँगा। तो तुमको नहीं लग रहा कि जब तुमको समझ में आ जाएगा और बाकियों को नहीं आएगा, तो जब मैं एक ही चीज़ को बार बार एक्सप्लेन करूँगा तो तुम्हारे लिए बोरिंग हो जाएगा। तो ये सेम सबके लिए होता है। तो री एक्सप्लेन करना यूट्यूब पे is not good also, because YouTube पे आपको ऑप्शन है रिवाइंड जाने का, तो आप वही सेम चीज़ वापस वापस देख सकते हैं। इस सेशन का पीडीएफ भी मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे, वहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा खुद से भी कोशिश करना होगा, ठीक, समझ गए। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव ऑन। तो आंसर four one zero six seven. अब दूसरा ये सवाल है, बोलता है शेडेड रीजन का एरिया बताइए, ठीक है। शेडेड रीजन कौन सा है, ये देखो ये वाला रीजन शेडेड है, ठीक है। तो क्या करना होगा इस एरिया के लिए, बड़ा सिंपल है कि पूरा क्वाड्रेंट, एक circle का क्वाड्रेंट है, उसमें से एक स्क्वायर को माइनस करना है। तो एरिया जो हमें चाहिए equals to area quadrant minus area square. Area quadrant क्या होगा बेटा, pi r square by four, pi r square by four होता है, माइनस एरिया स्क्वायर क्या होगा भाई, तो बेटा ध्यान से देखो, एरिया स्क्वायर साइड स्क्वायर होता है, अब ध्यान से देखने वाली बात यह है, इसमें दिया हुआ है ओ ए ट्वेंटी है, ठीक है, अच्छी बात है। तो अगर ओ ए ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी है और ये स्क्वायर है, तो ये भी ट्वेंटी है, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है O A B C square है। तो ये ट्वेंटी, ये ट्वेंटी, तो ये वाला ट्वेंटी रूट टू होगा क्या, हाइपोटेन्यूस, और यही हाइपोटेन्यूस इक्वल्स टू रेडियस भी है, है ना। तो रेडियस हो गया ट्वेंटी रूट टू और साइड हो गया ट्वेंटी। अब वैल्यूज पुट कर दो, तो पाई का मतलब बाईस बटा सात, one by four radius square, excuse me, twenty root two, twenty root two radius square minus side square. Side क्या है बेटा, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी स्क्वायर। ठीक बात। रेस्ट इन पीस ईयर्स, <laughs> डरा दी। देखो I didn't mean it, but अचानक से छींक आ गया। अच्छा सच में तुम लोग के साथ <laughs> तुम लोग के साथ ऐसा होता है क्या कि जब कोई मास्टर पढ़ा रहा है और अगर अचानक से उसको छींक आ जाए, तुम्हारे कानों की बैंड बज जाती है, ऐसा होता है क्या? अच्छा थ्री पॉइंट वन फोर दिया, अच्छा डालते हैं डालते हैं डालते हैं। तुम्हारे साथ ऐसा होता है क्या? <laughs> ईयर अटैक? हाँ सच में। अच्छा तुम लोग ईयरफोन लगा के बैठते हो क्या? ओए भाई, मैं इसको कैसे इमेजिन कर रहा हूँ पता है? <laughs> आई एम इमेजिनिंग लाइक कि एक प्यारा सा बच्चा है, या मान लो एक प्यारी सी बच्ची है, ठीक है, वो ऐसा ऐसे है और उसने ईयरफोन लगा रखे हैं, और मान लो harsh Sir ने छींक दिया, तो उसके वजह से ऐसे प्यारे प्यारे बाल है ना, वो ऐसे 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 हो गए, और वो उसका फेस ऐसा हो गया और ऐसा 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 एकदम ऐसा लगा, शौक लगा शौक लगा, ऐसा <laughs> ऐसा ऐसा ही होता है क्या? एनीवेज आगे बढ़ते हैं। अच्छा तो इसको थ्री पॉइंट वन से थ्री पॉइंट वन फोर करना है, कर देते हैं। मतलब ठीक है, सॉरी मैंने सोचा नहीं था। तो अब मैं, मैं माइक ऑफ जब तक करता तब तक तो छींक आ गया। चलो तो ये हो गया three point one four, root two root two two बनेगा, तो ये टू इसको टू बार में काटेगा, ठीक है। फिर ये टू, ये फोर हंड्रेड बनेगा, तो ये इसको काट कट कर देगा टेन में, two hundred, two hundred into three point one four, तो ये हो गया six twenty eight minus twenty का स्क्वायर फोर हंड्रेड, तो हो गया answer two twenty eight centimetre square. सबको समझ में आया? बोलो हाँ या ना?
228। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? चलिए, अगर सबको क्लियर है तो 228 सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला सवाल, two circles touch internally, the sum of their areas is 116 pi and the difference between their centre is 6 centimetre. Find the radii of the circle. Circle ये ये ये, ठीक है। इसका रेडियस, इसका रेडियस मानते हैं आर वन, इसका रेडियस मानते हैं आर टू। तो एरिया जो दिया हुआ है 116 पाई, ये दोनों के एरिया का सम है, मतलब pi R one square plus pi R two square. And the difference between their centre, इन दोनों के सेंटर के बीच का डिफरेंस, डिफरेंस मतलब क्या, and the difference between their centre की radius, distance between their centre होना चाहिए बेटा, सॉरी ये गलत लिखा हुआ है। तो ध्यान से देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा रेडियस 1 होगा, रेडियस 1, और ये है रेडियस 2। तो इन दोनों के बीच के सेंटर का दूरी जो है R one minus R two, वो दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर, ठीक है, ठीक बात। तो अगर ऐसी स्थिति है तो पूछ रहा है रेडियाई ऑफ द circle, मतलब रेडियस बताइए, ठीक है। पहला तो ये पाई पाई कट जाएगा, तो 116 है, R one square plus R two square, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अगर इसको मैं दोनों तरफ, यहाँ पे हमारे पास R one R one minus R two six है और R one square plus R two square एक सौ सोलह है, ठीक है। हाँ, अब देखो एक तो सिंपल है, हिट एंड ट्रायल, 10 और 4, हाँ वो सबको दिख रहा है, क्योंकि 10 माइनस 4 6 होता है और 10 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर 116 होता है। तो एक तो एकदम सिंपल है, ये हिट एंड ट्रायल से बना दो, बट हिट एंड ट्रायल से नहीं बनाना है तो क्या करना होगा, आर टू को इधर भेजिए, फिर क्या आएगा, आर वन की वैल्यू आएगी, इधर लिख रहा हूँ या इधर ही लिख देता हूँ, मतलब ठीक है इधर ही लिखता हूँ, आर वन की वैल्यू क्या आएगी, सिक्स प्लस आर टू आएगा, और ये आर वन की वैल्यू यहाँ डाल दो, six plus plus R two का स्क्वायर एक सौ सोलह। अब आपको इसको एक्चुअली सॉल्व करना है, क्वाड्रेटिक बनाना है, तो ये बनेगा total two R two square, छः दूनी बारह R two plus twelve R two और माइनस थर्टी सिक्स, ये इधर आके एट्टी, तो माइनस एट्टी बराबर जीरो। दो कॉमन निकाल लिया, R two square plus six R two minus forty equals to, और फिर ये हो जाएगा R two square plus ten R two minus four R two minus forty बराबर जीरो। तो hence R two plus ten into R two minus four, R two minus four बराबर जीरो। यहाँ से वैल्यू फोर, यहाँ से वैल्यू माइनस दस, तो माइनस दस को तो निगलेक्ट, क्योंकि रेडियस नेगेटिव होगा नहीं, ठीक है, रेडियस नेगेटिव होगा नहीं, तो आर टू क्या हो गया, फोर। सबको समझ में आया क्या?
अच्छा, कितने बच्चों को समझ आया यस बोलो, जिसको नहीं समझ में आया वो नो बोलो चैट बॉक्स में। सॉरी, मैंने क्या बोला? जिसको आ गया यस, अच्छा बहुतों को नो भी है, बहुतों का यस भी है, मिक्स्ड क्राउड है। दोबारा बताते हैं, दोनों का एरिया का सम 116 पाई है, तो एरिया का सम 116 पाई कर दिया, यहाँ पे पाई पाई कैंसिल कर दिया, तो R one square plus R two square one sixteen आ गया पहला। उसके बाद बोला दोनों के रेडियस का difference, so and the difference between their centre नहीं रेडियस होगा, ये गलत लिखा हुआ है, सेंटर्स नहीं, difference between their radius is six, तो R one minus R two six दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से मैंने are to को इधर भेज दिया, तो आर वन की value six plus R two आई, ये वाली वैल्यू उठा के यहाँ आर वन के स्क्वायर में डाल दिया। डालने के बाद इसको ओपन करके क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाया, ऐसा बना क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो ऐसा बना, बट फिर टू कॉमन ले लिया तो ये ऐसा बना। मिडिल टर्म स्प्लिटिंग किया, माइनस टेन और फोर आया, फोर को लेंगे क्योंकि रेडियस नेगेटिव नहीं होता। Are to जैसे ही फोर आया, यहाँ पे डाल दो four, four, four plus six, R one ten, तो आर वन की वैल्यू टेन, are to की वैल्यू फोर। सबको समझ में आया? बोलो हाँ या ना। सबको समझ में आया? पीडीएफ मिल जाएगा, don't worry, PDF मिल जाएगा। अगला सवाल <clears throat> बोलता है ऑल्सो यहाँ पे फाइंड द शेडेड रीजन बोला है, ठीक है, निकालते हैं। शेडेड रीजन पे ज़रा ध्यान दो, क्या है ये वाला रीजन और ये वाला रीजन, ये वाला रीजन बताना है। कैसे बताएंगे? सबसे पहले ये ये ट्रायंगल का एरिया ले लो, निकालो, और उसमें से ये सेक्टर का एरिया माइनस कर दो, है ना। ये पूरा राइट एंगल ट्रायंगल है ना, because radius radius हमेशा टेंजेंट पे 90 डिग्री। तो राइट एंगल ट्रायंगल निकालो, कैसे निकालोगे? रेडियस फाइव है, 10 सेंटीमीटर फ्रॉम ओ, और ये वाला दस है। Belt is pulled directly away from the centre ten centimetre, ये दस है, ठीक है बेटा, ये दस, ये पाँच, ये पाइथागोरस में, तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगा सकते हो ना। अगर इसका मान लो वैल्यू x लेते हैं तो x square plus five square equals to ten square, हाँ, तो यहाँ से आपका x की वैल्यू आ जाएगी, x five square plus x square equals to ten square करोगे तो x की वैल्यू सौ माइनस पच्चीस पचहत्तर, five root three, five root three आ जाएगी, ठीक है। अब जैसे ही ये फाइव रूट थ्री आ गया, अच्छा अब एक बात बताओ, क्या थीटा निकाल सकते हो? थीटा निकाल सकते हो? क्योंकि अगर मैं थीटा इसको लेता हूँ तो ये इसके ठीक सामने वाला साइड है परपेंडिकुलर, और ये बाजू वाला मतलब बेस, तो tan theta कैसे निकलेगा जल्दी बता दो। Tan theta टैन थीटा लिख रहा हूँ, क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। थीटा के ठीक सामने वाला साइड परपेंडिकुलर होता है पर फाइव रूट थ्री, और बाजू वाला साइड बेस, क्योंकि ये तो हाइपोटेनस है नब्बे के सामने है, तो ये वाला बेस, तो ये कटापुटी, आंसर क्या आया रूट थ्री, मतलब थीटा क्या हुआ सिक्सटी, तो थीटा मिल गया सिक्सटी, तो एरिया ऑफ सेक्टर मिल जाएगा और एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है, तो पहले निकाल रहे हैं area of, area of triangle, तो क्या होगा हाफ बेस, बेटा ध्यान दो, बेस फाइव को लेंगे तो हाइट फाइव रूट थ्री या वाइसे वर्सा, बेस इसको लेते हैं तो ये हाइट, ठीक है, तो base five height five root three, answer twenty five root three divided by two, ये हो गया एरिया ऑफ ट्रायंगल। और area of sector, area of sector theta by three sixty into pi r square, theta क्या है सिक्सटी बटा थ्री सिक्सटी इंटू पाई क्या है बेटा, पाई को पाई रहने देते हैं, रेडियस स्क्वायर तो फाइव है, ये सिक्सटी से कटा सिक्स टाइम्स में, फाइव का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस बटा छः इंटू पाई। क्लियर है क्या? एरिया ऑफ ट्रायंगल में से सेक्टर को माइनस करना है, ये ट्रायंगल बड़ा है पूरा ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में से सेक्टर को माइनस करना है, तो ट्रायंगल में से सेक्टर माइनस कर दीजिए और एरिया शेडेड निकलेगा आपका two times area triangle minus sector, ठीक बात। तो टू टाइम्स एरिया ट्रायंगल क्या है पच्चीस रूट थ्री बटा दो, पच्चीस रूट थ्री भाई टू माइनस सेक्टर पच्चीस pi by six, twenty five pi divided by six, ठीक बात, ध्यान से देखो। हम्म, ये इससे मल्टीप्लाई होगा दो दो कटा, पच्चीस यहाँ पे, रूट थ्री की वैल्यू, रूट थ्री की value one point seven three minus ये इससे मल्टीप्लाई होके तीन से कटा तो पच्चीस बटा तीन और इंटू पाई, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो <clears throat> यहाँ से पच्चीस पच्चीस कॉमन आ गया, बचा क्या one point seven three minus three upon three point one four one point zero five, minus कीजिए तो if I am not wrong point six eight आ रहा है, तो twenty five into zero point six eight, ठीक है। अब सॉल्व कीजिए, <clears throat> सॉल्व कीजिए इसको, सॉल्व कीजिएगा तो पच्चीस into zero point six eight, पच्चीस अठे दो सौ का जीरो बीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ बीस, एक सौ सत्तर, वन सेवेंटी और दो ठो, तो answer is seventeen centimetre square. कितनों को समझ में आया? आया क्या? आया क्या? अच्छा, डिलीटेड नॉन डिलीटेड वाले लड़ाई मत करो, मेरे को पढ़ाना है क्योंकि मेरे को ये इंपॉर्टेंट लग रहा है, मेरे को लगता है आएगा।
ठीक है, इसीलिए कोई बात नहीं, डिलीटेड डिलीटेड नो इश्यूज, आप इसको डिलीटेड मानो। मैं तो कहता हूँ, अच्छा देखो कितना सिंपल है ना, कल भी बताया था, जिसको जिसको डिलीटेड लग रहा है वो ऐसा करो, ऐसे आंख बंद करो, आ करके चिल्लाने लगो। स्कूल में भी ऐसे ही करते हैं ना, जब कोई दोस्त कुछ बोल रहा होता है उसकी बात नहीं सुननी होती है, हाँ, वो ऐसा करने लगते हैं, बस ऐसे करो, आपको नहीं पढ़ना है ऐसा ऐसा कर लो, या आँख ही बंद कर लो, कान भी बंद कर लो, या उससे भी और अच्छा लैपटॉप ही उस वक्त एकदम म्यूट कर दो या बंद ही कर दो, सिंपल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आंसर आया 17.09 इनका आया, हमारा 17 आया, सही है। अगला क्या कहता है इसमें, अगला कहता है कि इसमें भी शेडेड रीजन निकालिए। देखिए कैसे निकलेगा, ध्यान से देखो। इसमें रीजन कौन सा है शेडेड, तो एक्चुअली में ये वाला रीजन है, एक्चुअली में वो ये वाला रीजन है, ये वाला, ये वाला। ठीक है, चलो अब ध्यान से देखो कैसे निकालोगे। तो एक बात बताओ, ये फिगर बना कैसे, तो पहले तो ये सोचना पड़ेगा। तो ध्यान से, मैं अगर एक स्क्वायर ले लूं और इस स्क्वायर में एक सेमी circle बनाऊं तो ऐसा बनेगा। फिर अगर एक और सेमी circle इधर से बनाऊं तो ऐसा बनेगा। इसमें ये वाला एरिया दो बार आ गया, ये वाला एरिया ओवरलैप कर गया, ठीक। फिर एक और सेमी circle बनाऊं तो ऐसा बनेगा, देखो इसमें ये वाला एरिया ओवरलैप कर गया। और फिर एक और सेमी circle बनाऊं तो ऐसा बनेगा। तो देखो ये दोनों ओवरलैप कर गए। तो हमको एक्चुअली में यही ओवरलैपिंग एरियाज तो हटाने हैं, यही ओवरलैपिंग हटाना है ना। तो ये ओवरलैपिंग कैसे हटेगा? ओवरलैपिंग ऐसे हटेगा कि हमको पता है अगर हम चार सेमी circle बनाए, फोर सेमी circle एरिया, अगर मुझे पता है कि area of semi circle, semi circle चार, चार area of semi circle minus, इसमें से अगर मैं वो हटा दूं, क्या हटा दूं, स्क्वायर, एरिया ऑफ स्क्वायर हटा दूं, तो एरिया ऑफ स्क्वायर हटाऊंगा तो ये सब हट जाएगा और बचेगा क्या, ये जो ओवरलैप्ड एरिया है ये बच जाएगा, है ना, है ना। तो इसका मतलब ये ओवरलैप्ड एरिया हमको मिल जाएगा। तो ये है एरिया ऑफ, ये है बेटा एरिया ऑफ फ्लावर, इसको फ्लावर बोल सकते हैं। तो हमारे को फ्लावर का एरिया ऐसा मिलेगा, फ्लावर मतलब ये वाला, जो अपना शेडेड नहीं है। अब अपने को क्या बोला है, एरिया ऑफ फ्लावर यहाँ पे है, एरिया ऑफ फ्लावर नहीं चाहिए, स्क्वायर में एरिया ऑफ फ्लावर के अलावा चाहिए ऐसा। तो एरिया ऑफ फ्लावर निकाल लो और स्क्वायर में से माइनस करना। तो एरिया ऑफ फ्लावर कैसे निकलेगा, फोर सेमी circle मतलब pi r square by two minus area of square. तो देखो ज़रा ध्यान से, यहाँ पे इस सेमी circle के लिए ये डायमीटर है ना, तो ये रेडियस ये रेडियस, तो साइड लेंथ टू आर हो गया क्या, साइड लेंथ टू आर हो गया क्या, तो एरिया ऑफ स्क्वायर में साइड का स्क्वायर। क्लियर है क्या? चलिए अब ये जो साइड है ना, स्क्वायर साइड ऑफ फोर्टीन सेंटीमीटर, तो इसका मतलब ये फोर्टीन दिया हुआ है, तो अगर टू आर फोर्टीन है तो आर क्या हो जाएगा, सेवन, तो आर क्या हो जाएगा, सेवन। सॉल्व करो, दो से चार घटा दो बार में पाई बाईस बटा सात, रेडियस स्क्वायर मतलब सेवन इंटू सेवन, ठीक है, माइनस टू इंटू आर तो फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर, ठीक है। चलो ध्यान से, सात सात निपटा, चौवालीस, चौवालीस इंटू सात, सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीन सौ आठ माइनस चौदह चौके एक सौ छियानवे, तो दो सौ, एक सौ आठ, एक सौ बारह, एक सौ बारह सेंटीमीटर स्क्वायर ये फ्लावर का एरिया है। किसका एरिया? फ्लावर। तो अगर ए, एरिया फ्लावर इतना है, सही है ना, एक सौ चौवन, तीन सौ आठ माइनस एक सौ छियानवे, दो सौ, एक सौ आठ, एक सौ बारह, हाँ। तो अब एरिया शेडेड कैसे निकालेंगे? एरिया शेडेड ऐसे निकलेगा कि area square, area square minus area flower, area flower. तो एरिया स्क्वायर है फोर्टीन का स्क्वायर, फोर्टीन का स्क्वायर माइनस एरिया फ्लावर अभी अपन ने निकाला एक सौ बारह, तो हो गया एक सौ छियानवे माइनस एक सौ बारह। आंसर क्या बैठा बेटा, क्या बैठा, चौरासी, हाँ चौरासी, एटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। सबको समझ में आया क्या? सबको समझ में आया क्या? एटी फोर क्लियर है? चलिए एटी फोर आंसर भी आ गया। सारे लोग वीडियो को लाइक कर रहे हो क्या? क्यों भाई, सारे लोग वीडियो लाइक कर रहे हो क्या? नहीं कर रहे हो? कर रहे हो? जरा जल्दी बता दो, कर रहे हो क्या? पक्का? ऊपर से गया बेटा, दो बार, एक बार, दो तीन बार रिवाइंड करके देख लेना, ठीक। चलिए वीडियो, वीडियो पे लाइक कर दीजिए। जो जो बच्चे बोल रहे हैं डिलीटेड, कोई बात नहीं बेटा, मत पढ़ो, मत पढ़ो, मत पढ़ो, इट्स, इट्स ओके। आखिरी सवाल, the wheel of a motorcycle radius this, how many revolutions are required to travel a distance of this. ठीक है, ऐसे सवालों में number of revolution is equals to distance upon two pi r, ऐसा होता है हमेशा। क्लियर? डिस्टेंस है बेटा मीटर में ग्यारह, तो मैं ग्यारह इंटू हंड्रेड कर लूँ ताकि सेंटीमीटर हो जाए, फिर टू पाई की वैल्यू बाईस बटा सात और रेडियस, तो रेडियस दिया हुआ है thirty five centimetre, thirty five centimetre, ठीक है।
हाँ, ता, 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 सात से पैंतीस कटा पाँच बार में, ग्यारह से बाईस कटा दो बार में, दो और दो, दो और दो क्या है बेटा चार, तो ऐसा करते हैं पाँच से हंड्रेड कटा बीस बार में, दो से बीस कटेगा दस बार में, और दो से दस कटेगा पाँच बार में। क्लियर? तो बस कुछ नहीं बचा, सिर्फ पाँच बचा, बाकी सब कट गए। तो आंसर इज फाइव सेंटी नहीं फाइव टर्न्स, फाइव रेवोल्यूशन जो कह लो, तो पांच रेवोल्यूशन इसको मानना होगा for getting into this. Clear है क्या सबको? पांच रेवोल्यूशन मानना होगा, ठीक है, समझ गए? तो पांच टर्न या पांच रिवोल्यूशन लेना होगा। चलिए जी, तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, सेशन हुआ समाप्त। उम्मीद करते हैं कि आपको आया होगा समझ। आया है क्या? वो बात आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि सेशन समझ में आया कि नहीं। अब अगला सेशन आपका किस पे होने वाला है? circles. अगला सेशन circles होने वाला है, तीन बजे होगा। थोड़ा लेट हो जाए तो कोई बात नहीं, हो सकता है मैं थोड़ा पंद्रह मिनट टाइम आगे भी बढ़ा सकता हूँ। तो तीन बजे के, बिकॉज अभी मैं जाऊँगा खाना खाने, ठीक है? तो आप लोग भी खाना खाइए और नीचे कमेंट कर दीजिएगा सेशन कैसा लगा। तीन सवा तीन बजे के आसपास circles के लिए मिलेंगे और उसके बाद फिर एक और चैप्टर, दैट्स इट. आज के लिए दो ही चैप्टर और रखेंगे, ठीक है? सबको क्लियर है? चलिए, तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, अब मज़े से आप लोग पढ़ाई कीजिए। आ, कोई दिक्कत होती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, ठीक है? So thanks a lot. PDF आपको अभी टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you, bye bye, bye bye.